जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज की हमारी कहानी है Sabse Bada Murkh. एक कंजूस व्यापारी था। उसका शंभू नामक एक नौकर था जो बड़ी उदार प्रकृति का था। शंभू अपने वेतन का काफी हिस्सा गरीबों और जरूरतमंदों में बांट देता था। कंजूस व्यापारी उससे हमेशा कहता, अरे मूर्ख, कुछ जोड़ कर भी रख, लेकिन शंभू टाल जाता। एक बार खींचकर व्यापारी ने एक डंडा शंभू को दिया और कहा, जब कोई तुझे अपने से भी बड़ा मूर्ख मिले तो ये डंडा उसे दे देना। उसके बाद वह व्यापारी अक्सर शंभू से पूछता, क्या कोई अपने से बड़ा मूर्ख तुझे मिला? शंभू विनम्रता से इनकार कर देता। कुछ समय बाद व्यापारी सख्त बीमार पड़ा और उसका अंतिम समय निकट आ गया। वह शंभू से बोला, अब मैं बचूँगा नहीं, कुछ ही दिनों में महायात्रा पर चल पड़ूँगा। भोला शंभू बोला, मालिक मुझे साथ ले चलिए। मालिक ने प्यार से झिड़का, अरे मूर्ख, वहां कोई साथ नहीं जाता। इस पर शंभू ने कहा, अच्छा किसी को मत ले जाइए, लेकिन अपनी सुख सुविधा के लिए रुपए पैसे, घोड़ा गाड़ी आदि तो लेते जाइए। इस पर व्यापारी खींच कर बोला, अरे महामूर्ख, वहां तो एक सुई भी नहीं ले जा सकते, एकदम खाली हाथ जाना पड़ता है। अब शंभू बोला, मालिक तब तो यह डंडा आप ही रखिए, भला आपसे बड़ा मूर्ख कौन होगा जिसने सारी जिंदगी कमाने में ही लगा दी, न दान किया न पुण्य। जब सब कुछ साथ जाएगा ही नहीं तो जोड़ जोड़ कर रखने से क्या फायदा। समझे दोस्तों? जय।